दोस्तों नमस्कार, जय श्री कृष्णा, जय श्री राधे। दोस्तों आज हम बात करेंगे धनु लव rashifal सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, यानी साल 2024 के आखिरी चार महीने। धनु राशि वालों, आपकी लव लाइफ, आपकी मैरिड लाइफ, आपके रिलेशनशिप का हाल कैसा रहेगा, इन चार महीनों में आपके लिए क्या बदलेगा, आइए जानते हैं। आपका लव rashifal शुरू करें उससे पूर्व आपको बता दें, हमारा लव rashifal चंद्र राशि यानी मून साइन के अनुसार होता है, उसी के अनुसार इस लव rashifal को देखें बस सुनें। अगर आपको चंद्र राशि यानी मून साइन पता नहीं है तब आप इसे नाम राशि के अनुसार भी देख व सुन सकते हैं। दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि अगर आप सिंगल हैं तो इन चार महीनों में क्या होगा, लव लाइफ में क्या होगा, नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन में है तो क्या होने वाला है, मैरिड लाइफ में है तो क्या हो सकता है, और एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर की स्थिति किस प्रकार की रहेगी, ये सब कुछ जानेंगे। वीडियो के लास्ट में आपको तीन राशियों के नाम भी बताएंगे। अगर उन तीन राशियों में से किसी एक राशि का पार्टनर आपका होता है तो आपके लिए ये समय लकी रह सकता है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं जो सिंगल हैं उनकी। धनु राशि वालों, आप अगर सिंगल हैं तो आपके लिए द्वितीय और तृतीय शनि बनते हैं और शनि की स्थिति कोई भी ऐसी बदलने वाली नहीं है। विशेष रूप से जो स्थितियां मुझे दिख रही हैं उसमें तृतीय भाव पर और द्वितीय भाव पर जो संबंध बन रहा है ग्रहों का, उसमें सितंबर बहुत मुझे बेस्ट नज़र आ रहा है, जहां पर आपको कोई दोस्त मिल सकता है, कोई अच्छा बात करने वाला व्यक्ति मिल सकता है, यानी कि आप सिंगल तो नहीं रहने वाले। सितंबर में ही ऐसा हो सकता है। अगर आप सितंबर में भी नहीं हुए किसी के साथ में इन्वॉल्व तो अक्टूबर में भी आपको एक चांस मिलेगा, लेकिन नवंबर दिसंबर में इतने चांस दिखाई नहीं पड़ रहे हैं। उसके बाद में स्थिति ये है कि अगर आप अपने घर से दूर रहते हैं, पढ़ाई करते हैं या फिर दूर कहीं जॉब करते हैं, तो वहाँ पर कार्यस्थल पर आपको नवंबर में भी मौका मिल सकता है। कोई व्यक्ति पसंद आ रहा है तो उसको प्रपोज कर दीजिए, वो आपको आपके प्रपोजल को एक्सेप्ट कर लेगा। और ये 16 नवंबर से 26 नवंबर के बीच में करेंगे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। आपके लिए स्थिति सबसे ज़्यादा लोग आपसे जो आकर्षित और प्रभावित होने वाले हैं वो सितंबर में ज़्यादा है। 18 सितंबर से 12 अक्टूबर के बीच में लोग आपसे बहुत ज़्यादा प्रभावित होंगे, लोग आपसे बहुत इंप्रेस होंगे। अब अगर वन साइड लव आपका है तो आपके लिए किस प्रकार के रहेंगे चार महीने। वन साइड लव में आपके बृहस्पति जो कि षष्ठम भाव में गोचर कर रहे हैं, लगातार आपके चतुर्थेश बनते हैं, तो आपके राशिपति आपके चतुर्थेश हैं और संबंध षष्ठम से, यानी कि स्ट्रगल है। षष्ठम भाव परेशानी और कठिनाइयों का भाव है, जहां हमें स्ट्रगल करना पड़ता है किसी भी चीज़ के लिए। तो आप वन साइड लव में स्ट्रगल करते हुए दिखाई देंगे वर्तमान में। ग्रहों की स्थितियां, क्योंकि षष्ठेश जो हैं वो आपके शुक्र बनते हैं और शुक्र का परिवर्तन हो रहा है इन चार महीनों में चार बार, लगभग पांच बार भी हो जाएगा। तो उस हिसाब से मैं आपको बहुत बेहतरीन कुछ टाइम बता देता हूं जिसमें आपको थोड़ा सा अच्छा महसूस होगा वन साइड लव में। लेकिन आप वन साइड लव को टू साइड तो नहीं कर पाने वाले, ये बात आप लिख लीजिए बिल्कुल दिमाग में। लेकिन आपके लिए अच्छा टाइम रहेगा वन साइड लव में भी, जहां आपको एक प्रसन्नता, एक खुशी मिलेगी। और वो टाइम आपका विशेष रूप से 18 सितंबर से 12 अक्टूबर के बीच का है। और उसके बाद में आपका थोड़ा सा ख़राब टाइम ज़्यादातर जो रहने वाला है वो 12 अक्टूबर से 6 नवंबर के बीच का रहने वाला है वन साइड लव में। और 2 दिसंबर से 28 दिसंबर के बीच का समय जो है वो आपके लिए और ज़्यादा अच्छा हो जाएगा और ज़्यादा बेहतरीन हो जाएगा, जहां आपको आपके पार्टनर से, मतलब जो जिससे आप वन साइड लव करते हैं उससे थोड़ा एक्स्ट्रा केयर, प्यार देखने को मिल सकती है। लेकिन वो प्यार, वो सब कुछ जो है आप ये नहीं समझ पाएंगे कि यहाँ पर आप रिलेशनशिप में आ चुके हैं या नहीं, क्योंकि कन्फ्यूजन की स्थिति तो लगातार वो बना के रखेगा। जो जिस व्यक्ति को आप पसंद करते हैं तो वो कंफ्यूज है बहुत ज़्यादा। अब एक चीज़ और मैं आपको बता दूं कि जो सिचुएशन मैंने आपको बताई है वो आपके लिए 100% मैच होंगी अगर आपका पार्टनर जिसको आप पसंद करते हैं वो वृषभ राशि का है तो, क्योंकि अधिक चांस बनते हैं कि आप जिसको पसंद कर रहे हैं वो वृषभ का ही होगा, उसकी चंद्र राशि वृषभ ही होगी। और अगर कर्क राशि का आपका पार्टनर, मतलब कर्क राशि के व्यक्ति को पसंद करते हैं तो अच्छे चांस बनते हैं कि एक बार को वो आपको पसंद भी कर लेगा, आपको मतलब एक्सेप्ट भी कर लेगा, थोड़ा कंफ्यूज तो वो भी नजर आएगा। अदरवाइज आप किसी और राशि के व्यक्ति को डेट करना चाहते हैं या उसको पसंद करते हैं तो वहाँ पर आपको कुछ भी नहीं हासिल होगा, ना प्यार, ना केयर, ना दिखावा, ना किसी भी तरीके की शांति, बल्कि आपको रिजेक्शन ही सामने फेस करना पड़ेगा, दोस्ती यारी भी नहीं। अब बात कर लेते हैं लव लाइफ की। लव लाइफ में आपके पंचमेश मंगल बनते हैं और मंगल 20 अक्टूबर तक जो है मिथुन राशि में रहेंगे, उसके बाद में कर्क राशि में जाएंगे। आपको मैं बता दूं कि आपकी लव लाइफ में शुक्र स्थितियां बहुत बेहतरीन बनाएगा और बहुत अच्छी स्थितियां मुझे लगता है कि लगातार बनती हुई नजर आ रही हैं 18 सितंबर से 12 अक्टूबर के बीच में। ये तुला राशि के शुक्र बहुत प्यार देंगे, बहुत सारी चीज़ें अच्छी होंगी। मंगल की भी स्थिति बहुत अच्छी है, जाकर के सप्तम में बैठेंगे तो लगभग चीज़ें ठीक कराएंगे। एक दूसरे के साथ ट्रैवल करना, एक दूसरे के साथ एंजॉय करना, लगातार स्थितियाँ अच्छी बनेंगी। लेकिन 12 अक्टूबर से स्थितियां शुक्र खराब कर रहा है, थर्ड पार्टी प्रॉब्लम दिखा रहा है। दूसरा, थर्ड पार्टी के साथ साथ प्रॉब्लम जो है, खास करके जैसे 12 अक्टूबर से चीज़ें थोड़ी थोड़ी खराब होनी शुरू होंगी, लेकिन आखिर में लगभग 20 अक्टूबर से 6 नवंबर का समय जो है आपकी लव लाइफ के लिए सबसे ज़्यादा बड़ी त्रासदी होगी, जो बहुत ज़्यादा आपको परेशान कर देने वाला होगा, जहां आपको समझ आएगा कि आप बहुत गलत फंसे हुए हैं, बहुत बुरी तरह से आप अपने रिलेशनशिप को, अपने आप को, अपने दुख को कोसते हुए नजर आएंगे। आपके 6 नवंबर के बाद में 2 दिसंबर के बीच का समय फिर भी थोड़ा ठीक कहा जा सकता है, लेकिन यहाँ पर भी आपके पार्टनर की बहुत उम्मीदें, बहुत ज़्यादा उनकी बातें आपको चुभ सकती हैं और हो सकता है कि आपको वो थोड़े से फेक भी नज़र आएँ, उनकी बातें फेक नज़र आएँ और डिमांड उनकी बहुत ज़्यादा हो, उम्मीदें आपसे बहुत ज़्यादा हो, इससे आप परेशान हो। लगातार जब कर्क में मंगल चले जाएंगे तो आप ओवर थिंकिंग बहुत करेंगे, तो आप लव लाइफ में 20 अक्टूबर के बाद लगातार दिसंबर तक ओवर थिंकिंग से परेशान रहेंगे और जो मन में आएगा वो बोल नहीं पाएंगे। क्यों? क्योंकि आप बोलेंगे तो उधर से एकदम से बहुत चीखती हुई आवाज़ आपको चुप करा देगी आपके पार्टनर की। इसलिए स्थिति लव लाइफ में हम आपको खराब भी है और अच्छी भी है, क्योंकि 4 महीने का समय है तो बहुत कुछ है जहां आपको जो मैं बोल रहा हूं वही आपके साथ होकर रहेगा। अगर नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन की बात करें तो नो कॉन्टैक्ट में आप उन्हें बार बार मैसेज करेंगे, बार बार कॉल करेंगे, नतीजा आपके सामने उनका सच होगा। सच ये होगा, सितंबर में आप कितने मैसेज करें उनका जवाब नहीं मिलेगा, लेकिन अक्टूबर में कोई ना कोई सच्चाई उनकी पता चलेगी, वो किसी और के साथ आगे बढ़ चुके हैं, वो अब आपके बारे में नहीं सोच रहे हैं, अब उन्हें कोई और मिल चुका है, अब आपकी उन्हें क्या ज़रूरत है जब उन्हें कोई और मिल चुका है मिल चुका है। शुक्र की स्थिति इस चीज़ को उजागर कर रही है 12 अक्टूबर से 6 नवंबर के बीच में अधिक मात्रा में, और उसके बाद में मुझे लगता है कि आपके नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में स्थिति अच्छी फिर हो ही नहीं पाएगी, आप बस सोच सोच के घुटन महसूस करते रहेंगे, इससे ज़्यादा कुछ नहीं है। सूर्य की स्थिति इस प्रकार की है कि आप खास करके 20 अक्टूबर से 16 नवंबर के बीच में तो बहुत ज़्यादा परेशान होने वाले हैं। बात कर लेते हैं अब मैरिड लाइफ की। मैरिड लाइफ में आपके लिए चारों महीने सबसे ज़्यादा जो मुझे सबसे ज़्यादा बुरी स्थिति नज़र आ रही है मैरिड लाइफ में, फैमिली कलेश, फैमिली ड्रामा। 17 अक्टूबर से 16 नवंबर के बीच में तो कुछ ज़्यादा ही परेशान आप हो जाएंगे फैमिली की तरफ से। फैमिली में कुछ बच्चे आपके कष्ट का कारण बन सकते हैं। कई बार हमें दुख मिलता है तो क्या होता है कि कभी कोई थर्ड पार्टी के द्वारा ही मिलता है। अब वो थर्ड पार्टी कभी हमारी सास बन जाती, ससुर बन जाते हैं, कभी आपके पेरेंट्स के फैमिली मेम्बर बन जाते हैं, अपने बच्चे बन जाते हैं, बहुत तरह तरह की प्रॉब्लम हो जाती है। लेकिन फैमिली में कोई ना कोई व्यक्ति आपके दुख का कारण बनेगा, जिससे कलेश भी बढ़ेगा और घर में अशांति का माहौल भी बनेगा। जैसे आपकी मैरिड लाइफ में रोमांस और चैन की नींद तो नहीं आ पाएगी और आर्थिक स्थिति में भी कुछ उतार चढ़ाव देखने को मिलेंगे, जिस वजह से आपके हस्बैंड या आप टेंशन में आ सकते हैं।
आपकी मैरिड लाइफ में आपके सप्तमेश बुध बनते हैं और बुध का जो गोचर है वो एक टाइम जो है थोड़ा अच्छा मुझे दिखाई पड़ता है। 4 सितंबर से लेकर के 10 अक्टूबर के बीच का काफ़ी टाइम अच्छा नज़र आ रहा है। तो उस बीच में आपको फिर भी थोड़ी बातचीत अच्छी होगी, लेकिन उसके बाद में चीज़ें ख़राब नज़र आ रही हैं। और ये बातचीत आप दोनों के बीच में भले ही अच्छी हो, लेकिन वही है ना कि आप तो एक दूसरे से प्यार करते हैं, सब कुछ ठीक है, लेकिन फैमिली को तो वो चीज़ें अजीब ही लग रही हैं ना, और वो आपके अंदर कमियां निकाल रही है, आपके वाइफ के अंदर कमी निकाल रही है, आपके पेरेंट्स की वजह से प्रॉब्लम बन रही है, आपके बच्चों की वजह से प्रॉब्लम बन रही है। अब बात कर लेते हैं एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर की। तो जो लोग एक्स्ट्रा मैरिटल में हैं उनके लिए ये समय अच्छा नहीं है, बदनामी करवा सकता है। और अगर एक्स्ट्रा मैरिटल है तो आप बदनाम हो सकते हैं, और बदनाम होने के बाद में जो जो आपके बारे में जान पाएगा, जितने लोग भी आपके बारे में कुछ जानेंगे, वो आपसे उस तरह के संबंध बनाना चाहेंगे। वो आपको इस तरीके से सोचेंगे कि आप तो मतलब चरित्र के बेकार हैं और आप तो बस आ जाओ मेरे साथ भी सो जाओ, उस तरह की फीलिंग उनके अंदर आएगी। तो बहुत ज़्यादा आपको सावधान रहना है इस चीज़ में, बदनामी ना हो उस चीज़ के लिए। और ये सबसे ज़्यादा बुरा समय जो है अक्टूबर 12 अक्टूबर से 6 नवंबर के बीच का ही दिखाई पड़ता है। लेकिन उसके बाद में अगर चीज़ें ठीक रहीं तो 6 नवंबर के बाद में काफ़ी रोमांस का माहौल, अच्छी स्थिति भी है। फाइनेंशियली आपके पार्टनर आपकी बहुत हेल्प करेंगे 2 दिसंबर से 28 दिसंबर के बीच में ज़्यादातर। आपकी बातचीत बहुत अच्छी होगी 4 सितंबर से 23 सितंबर के बीच में, और एक दूसरे के साथ बहुत नज़दीक भी आएंगे, तो उसी नज़दीकी में कोई गलत ना हो जाए, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। तो दोस्तों यह था आपका लव rashifal. अब जानते हैं तीन राशियों के नाम। पहली राशि है मेष राशि, दूसरी राशि है वृषभ राशि और तीसरी राशि है धनु राशि। अगर इन राशियों के पार्टनर आपके हैं तो आपके लिए ये महीने लकी रहेंगे। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए इस वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करें और चैनल पर पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लें। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।